अस्सलाम वालेकुम रिस्पेक्टेड टीचर्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Enumeration कैसे करेंगे। घर घर जाके लिस्टिंग करने के बाद आपका जो नेक्स्ट प्रोसीजर है वो Enumeration का है। तो आप ये Enumeration कैसे कर सकते हैं आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह मुकम्मल डिटेल के साथ बताऊंगा। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो आपने हमेशा जहन में रखनी है कि आपने सबसे पहले एक ब्लॉक सेलेक्ट करना है। जो ब्लॉक छोटा हो पहले आप उसको सिलेक्ट करें, क्योंकि हो सकता है फर्स्ट में आपको मुश्किल पेश आए तो आप छोटा ब्लॉक करेंगे। तीन दिन आपने लिस्टिंग करनी है। रिस्पेक्टेड टीचर्स, जैसे ही आप लिस्टिंग कर लेंगे तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे लिस्टिंग में, उसके बाद आप यहाँ कंप्लीट पे क्लिक करेंगे, मुकम्मल करें या कंप्लीट करें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल इमारतें तेरह हैं और तीन बटा तेरह, यानी मैंने जो लिस्टिंग किया है वो तेरह इमारतों की की है। तो आपका जितना बड़ा ब्लॉक होगा, फॉर एग्जांपल आपके ब्लॉक में ढाई सौ घर है, आपने ढाई सौ तो किए हैं लेकिन ऊपर जो आ रहा है वो दो सौ आ रहा है या डेढ़ सौ आ रहा है। इस तरह यूनिट नीचे ज़्यादा है और ऊपर कम है, और घराने भी नीचे ज़्यादा है ऊपर कम है। तो इसका मतलब यह है कि जो मैंने लिस्टिंग की है वो प्रॉपर अपलोड नहीं हुई। तो नेटवर्क का मसला हो सकता है क्योंकि ये सिस्टम नया है, हैंग हो सकता है, प्रॉब्लम कर सकता है। जिस इलाके में आप हैं वहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे अनेबल लिखा हुआ आ रहा है, तो यहाँ पे नेटवर्क के इश्यूज होंगे। तो आगे भी मैं आपको दिखा देता हूँ लिस्टिंग में, हालांकि आपने काम मुकम्मल किया हुआ होगा, कोई भी मिस्टेक नहीं की होगी, लेकिन फिर भी क्योंकि सिस्टम स्लो है इसलिए आपका ये अपलोड नहीं कर रहा। तो आप, आप देख सकते हैं, कहते हैं आप इसको पहले ही मुकम्मल कर चुके हैं, हालांकि ये मेरा मुकम्मल है लेकिन क्योंकि डाटा अपलोड नहीं हुआ तो इसलिए ये तेरह बटा तेरह नहीं कर रहा। जब तक ये तेरह बटा तेरह नहीं होगा हम Enumeration नहीं कर सकते। आप Enumeration करेंगे, उसका फॉर्म फिल करेंगे, फॉर्म मुकम्मल हो जाएगा, जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपको वो कह देगा कि पहले आप लिस्टिंग मुकम्मल करें। तो इतना मेहनत करने के बाद जब आपको ये दोबारा कहे कि आप लिस्टिंग मुकम्मल करें तो आपको प्रॉब्लम होगी कि मेरा कौन सा डाटा रह गया है। तो इससे बेहतर ये है कि आप अपनी लिस्टिंग को बिल्कुल अच्छे तरीके से करें। यहाँ पे जो घराने आ रहे हैं, इमारतें आ रही हैं, ये कंप्लीट होनी चाहिए। यानी जितनी इमारतें आई हैं, तेरह है तो तेरह बटा तेरह, यूनिट्स बीस हैं तो बीस बटा बीस, और घराने पंद्रह किए हुए हैं तो पंद्रह बटा पंद्रह होगा, तब जाके ये मुकम्मल होगा। तो हम इसको बैक करते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे जारी रखें पे क्लिक करता हूँ लिस्टिंग में, तो मेरा डाटा तकरीबन कंप्लीट है, लेकिन जहाँ पे ग्रीन टिक का निशान नहीं लगा हुआ, ये देखें यहाँ तीन नीचे ग्रीन टिक लगे हुए हैं, तो ये तीन सबमिट हो चुके हैं।
जबकि ये मुकम्मल हैं घराने, इनकी लिस्टिंग ठीक तरीके से हो गई है, लेकिन ये अभी अपलोड नहीं हुए। यहाँ से मैं अगर इसको अपलोड करता हूँ तो आप देख सकते हैं डाटा को पस मंज़र में अपलोड किया जाएगा, तो इसका मतलब ये डाटे का मसला है। हमारे एंड पे काम मुकम्मल है, लेकिन क्योंकि नेटवर्क की वजह से ये अपलोड नहीं हुआ तो इसलिए हमारी Enumeration बिल्कुल भी नहीं होगी। तो आपने, आप देख सकते हैं अनेबल टू रिजॉल्व लिखा हुआ बार बार आ रहा है। तो जब तक ये आपका टिक नहीं होगा, ये तमाम इस यहाँ पे टिक नहीं हुए लिस्टिंग में, आपकी Enumeration नहीं होगी। तो Enumeration पे टाइम ज़ाया करने से बेहतर है सबसे पहले अपने सुपरवाइज़र के ज़रिए इस मसले को हल करवाएं। जब ये सारे ग्रीन हो जाएंगे, ये आपका रिजॉल्व हो जाएगा, फिर आपने Enumeration करनी है। तो अब हम Enumeration की तरफ जाते हैं और देखते हैं कि Enumeration कैसे करनी है। तो आप देख सकते हैं ये Enumeration की एप्लीकेशन है, यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो इसमें आपका लॉगिन तो पहले से हुआ खड़ा होगा, अगर लॉगिन नहीं है तो पहले आपको लॉगिन करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन इंपोर्ट करेंगे नजर आ रहा है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं आखिरी बार इंपोर्ट का वक्त यहाँ पे आएगा और, और इसके बाद नीचे आपको बता रहा है कि ब्लॉक्स आपके 100% हैं, तारीखें, ये सारा कुछ बता रहा है कि आपके सारे 100% कंप्लीट हैं। उसके बाद आप यहाँ पे इंपोर्ट करें पे क्लिक करेंगे, क्योंकि मैंने बार बार इंपोर्ट किया तो इसलिए ये कह रहा है दोबारा इंपोर्ट करें, जबकि आप पहली दफ़ा कर रहे होंगे तो यहाँ पे लिखा होगा इंपोर्ट करें। तो जैसे ही आप इंपोर्ट करेंगे, जो आपने लिस्टिंग की हुई है उसका सारा डाटा आपके पास यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद फिर हमने हर घर की Enumeration कैसे करनी है वो मुकम्मल डिटेल के आप देख सकते हैं। अनेबल टू रिजॉल्व होस्ट लिखा हुआ आ रहा है, तो ये नेटवर्क के मसले चलने हैं, तो आपने परेशान बिल्कुल भी नहीं होना कि आपका काम क्यों नहीं हो रहा, ये नेटवर्क इशू की वजह है। बाकी आपने काम ठीक तरीके से भी किया होगा तो आपको ये मसाइल आएंगे। अब आप देख सकते हैं डाटा कामयाबी से हासिल कर लिया गया है, तो इसको कहेंगे ठीक है। उसके बाद अब नीचे आपका ब्लॉक कोड आ जाएगा। दो ब्लॉक कोड होंगे, पहला आपने ब्लॉक कोड किया है तो यहाँ पे एक आएगा, अगर दोनों कर लिए तो फिर दूसरा भी आ जाएगा। और इसमें आपको बताएगा कुल घराने कितने हैं और कुल इमारतें, ये सारा डाटा आपने किया हुआ है। आगे ब्लॉक जारी रखें, यहाँ पे क्लिक करेंगे और स्पार्को मैप्स पे क्लिक करके आपने आगे जाएं, यहाँ पे क्लिक करना है। अब देखिए जो घराने कंप्लीट होंगे वहाँ पे टिक लगा हुआ आ रहा है और जो घराने आपने नहीं किए हुए वो वैसे खड़े हैं। अब हमने फॉर एग्जांपल double zero one zero पे गए हैं, घराना नंबर वहाँ पे लगा हुआ था। जब हमने देखा कि ये घर डबल ज़ीरो वन ज़ीरो है तो हमने इसको जाके क्लिक करना है। अगर हम पहले इस घर पे गए डबल ज़ीरो वन फोर पे, तो आपने इस पे क्लिक करना है। जिस घर में भी गए हैं हम उसका घराना नंबर देकर इधर देखेंगे अपनी लिस्ट में वो घराना कहाँ है, उसको हमने क्लिक कर देना है।
अब जब ये आ गया तो इसका यहाँ पे आपने क्लिक करना है नाम पे, तो कहता है क्या आप इस घराने की मरदमशुमारी शुरू करना चाहते हैं? हाँ, यहाँ पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं ये सरबराह है जो है, इसका लिखा हुआ ज़ीरो बाई फाइव, यानी सरबराह के मुतालिक आपने पाँच इन्फॉर्मेशन देनी है, लेकिन अभी तक हमने ज़ीरो दी है। तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, पहले इसकी इंफॉर्मेशन देंगे। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो सरबराह का नाम या फ़र्द का नाम आ गया और घर का सरबराह ये भी लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ से आपने इसकी जिन्स सेलेक्ट करनी है, मर्द है तो मर्द, औरत है तो औरत। उसके बाद उसकी उम्र लिखेंगे, जो भी उसकी उम्र है यहाँ पे लिख के आपने इसको ओके कर देना है। उसके बाद ये डाटा आपने महफूज कर देना है। उसके बाद आगे पूछ रहा है उसकी इज़दवाजी हैसियत क्या है, वो शादीशुदा है, गैर शादीशुदा है, जो भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। और उसका मज़हब क्या है, मज़हब पूछ लेंगे, मज़हब मुसलमान है तो यहाँ पे मुसलमान पे टिक कर देंगे। उसके बाद मादरी ज़बान कौन सी है, जो भी उसकी मादरी ज़बान हो वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। और कौमियत में जाएंगे तो कौमियत ज़ाहिर पाकिस्तानी है तो पाकिस्तानी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे और ये डाटा भी महफूज कर देंगे। आगे नाइन नंबर पे आपको पूछ रहा है कि वो किसी भी ज़बान को समझ बूझ के साथ सादा तहरीर भी कर सकता है और लिख भी सकता है, पढ़ भी सकता है और जमा नफ़ी भी कर सकता है। तो यानी वो पढ़ा लिखा है या नहीं है, तो पढ़ा लिखा है तो हाँ करेंगे और अगर नहीं पढ़ा हुआ तो नहीं करेंगे। और तालीमी सरगर्मी, वो कितना पढ़ा हुआ है, आजकल स्कूल जा रहा है या माजी में गया था या कभी भी नहीं गया था, तो ये आपने पूछ लेना है। अगर वो स्कूल जाता था, पढ़ता था तो इसमें आएगा, और अगर जा रहा है तो पहला ऑप्शन, और अगर कभी नहीं गया तो थर्ड ऑप्शन। उसके बाद उसकी तालीम पूछेंगे, स्कूल नहीं गया तो ज़ाहिर है कोई तालीम नहीं है, और अगर गया है तो कितनी तालीम है, यहाँ पे सारी तालीम दी गई है, तो यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेते हैं फॉर एग्जांपल सेवन क्लास। तो डियर व्यूवर्स, आपको एक बात बता दूं, शोबा तालीम में अगर आपकी मैट्रिक तक है तो उसमें शोबा तालीम अमूमी आएगा, और आगे जो जो शोबे आपको पता है वो शोबा आपने सेलेक्ट करना है जिस शोबे में उसकी तालीम हो। नंबर तेरह में पूछता है कि आप बारह महीने में उसने कोई तनख्वाह या कोई काम या मुलाजमत की है, हाँ अगर की है तो हाँ, और अगर नहीं की तो फिर उसकी वजह पूछेगा। जैसे यहाँ पे मैं अगर नहीं करता हूँ तो वजह पूछ रहा है कि क्यों नहीं की, तो उसकी वजह बताएंगे, काम की तलाश में है या काम नहीं किया और काम की तलाश भी नहीं की, तो वजह बतानी है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हाँ करते हैं तो फिर आपने ये बताना है कि उसने कौन सा काम किया है, मुलाजमत की है, ज़ाती काम ज़राअत का किया है, जो भी उसने काम किया और यहाँ से देख के आपने इसको सेलेक्ट करना और इसको महफूज कर देना है। उसके बाद इसके फिर पैदाइश का मुल्क पूछ रहा है कि यहाँ पे पैदा कहाँ पे हुआ है, या अफ़गानिस्तान से इधर आया है, अफ़गानिस्तान में पैदा हुआ था या शुरू से ही पाकिस्तान में पैदा हुआ था, और इसका ज़िला कौन सा है, तो ज़िला जो भी है यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। और देहात में रहता है या शहर में, और देहात में रहता है या शहर में रहता है वो यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। और इस ज़िले में वो कब से रह रहा है, पैदाइश से अब तक है या पाँच साल हो गए हैं, छः साल हो गए हैं, जितना भी टाइम हो गया वो यहाँ से आपने इसको सिलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद इसको भी आपने यहाँ से महफूज कर देना है। उसके बाद उसकी कोई सुनने, बोलचाल, चलने फिरने या यादाश्त कोई भी माजूरी है तो यहाँ से सिलेक्ट करें। अगर माजूरी है तो हाँ, और फिर नीचे आपका ऑप्शन आएगा, देखने में दुश्वारी है, सुनने में है, चलने फिरने में है, बातचीत करने में है, तो आप पूछ लेंगे कोई दुश्वारी है तो यहाँ से आप थोड़ी सी दुश्वारी है, ज़्यादा है या बिल्कुल भी वो काम नहीं कर सकता, यानी वो बिल्कुल देख नहीं सकता तो बिल्कुल भी नहीं काम कर सकता। और अगर थोड़ी सी मुश्किल है तो कुछ मुश्किल लिखेंगे, और ज़्यादा मुश्किल है तो बहुत ज़्यादा मुश्किल लिखेंगे। और अगर उसे देखने के साथ साथ सुनने में भी है तो वो भी आपने यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। और उसके बाद ये डाटा भी आपने महफूज कर देना है। तो अब आप देखें जो रफ़ीक है उस घराने का सरबराह है, उसके मुतालिक जो पांच सवाल थे, पांच मालूमात थी, वो हमने दे दी। अब यहाँ पे आपको एक प्लस का निशान नज़र आ रहा है, आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो मज़ीद चार ऑप्शन आपके सामने आते हैं। पहला ऑप्शन यह है कि घर के अफराद का इंदराज, यानी इस रफ़ीक के घर में और कितने लोग रहते हैं उन सब के मुतालिक आपने अलहदा अलहदा इंफॉर्मेशन भी देनी है। तो सबसे पहले आपने उसके घर में जितने लोग रहते हैं वो यहाँ से एक एक करके दर्ज कर देना है। तो, तो रिस्पेक्टिव टीचर्स जितने भी उस घर में सरबराह रहते हैं उनके नाम यहाँ से दर्ज करने हैं। फॉर एग्जांपल आपने उसकी मिसेस का नाम लिखना है तो यहाँ पे मिसेस जो भी यहाँ पे बंदा है उसके अहलिया का नाम लिखें, आपकी मर्ज़ी है, या मिसेस करके उस बंदे का नाम लिख दें, आपकी मर्ज़ी है। उसके बाद उसके साथ ताल्लुक़ क्या है, ज़ाहिर है बीवी है, जिन्स क्या है जी, औरत है, उम्र कितनी है, तो यहाँ से आप उसकी उम्र पूछ के लिख देंगे। उसके बाद आपने इसको महफूज कर लेना है। जैसे आप इसको महफूज करेंगे तो आप देखेंगे कि उसकी मिसेस जो है वो आ गई है। इसके मुतालिक भी पांच सवाल हैं, जैसे मिस्टर रफ़ीक के मुतालिक थे वैसे उसकी मिसेस के मुतालिक भी पांच सवाल हैं। तो यहाँ पे क्लिक करके आपने इसके सवालों के जवाब देने हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं, सबसे पहले इसकी अज़दवाजी हैसियत, ज़ाहिर है शादीशुदा है, बीवी है तो शादीशुदा ही है। मज़हब इसका भी मुसलमान है, इसकी मादरी ज़बान भी वही है, कौमियत भी पाकिस्तानी है। तो ये डाटा बिल्कुल सेम वैसे है जैसे उसका था। पढ़ा लिखा है तो हाँ, नहीं तो फिर उसके आप नहीं भी कर सकते हैं। वही मालूमात जो इसके शौहर के मुतालिक थी वही इसके मुतालिक भी आपने सेव कर देनी है। उसके बाद इसके पैदाइश का ज़िला जैसे इसके शौहर के मुतालिक पूछा था, सेम उसी तरीके से यहाँ पे सारी डिटेल आपने दर्ज कर देनी है। यहाँ पे अगर कोई मुश्किल नहीं है तो यहाँ पे कोई मुश्किल नहीं लिख के इसको कर देंगे। आप देखें फाइव बाई फाइव हो गया, जैसे इसके शौहर के मुतालिक पाँच बटा पाँच हो गया था। तो इसका मतलब है कि ये दो हमारे नाम मुकम्मल हो गए हैं। उसके बाद अगर इसके घर में कोई बच्चे भी हैं, इनके वालिदैन भी हैं, तो मज़ीद उनका डाटा भी सेम इसी तरीके से जैसे हमने इन दो मियाँ बीवी का किया है, बिल्कुल वैसे आपने यहाँ से उन लोगों के नाम ऐड करते जाने जितने लोग भी यहाँ पे इस घर में रिहाइश पजीर हैं। उसके बाद अगला ऑप्शन घर से मुतालिक कुछ मालूमात हैं, ये मालूमात भी हमने देनी है। घर की हैसियत क्या है, घर की रिहाइश की हैसियत क्या है, क्या ये उनका ज़ाती है, किराए पे है, जो भी यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आ रहे हैं उनसे पूछ के यहाँ पे आपने सेलेक्ट करना है, सरकारी घर है या गैर सरकारी इदारे का घर है, जो भी है। उसके बाद घर के मालिक जो है वो मर्द है या औरत है। उसके बाद कमरों की तादाद कितनी है जी, उनसे पूछ के करना है सारा काम। और घर की तामीर, कब से ये घर बना है, अभी ज़ेर तामीर है या इसको बने हुए पाँच साल हो गए हैं, दस साल हो गए, जितना भी हो गया है। घर की दीवार कैसी है जी, पक्की है कैसी है, ये भी आपने पूछ लेना है। घर की छत क्या है, गर्डर और टी आयरन की है, इसको आपने महफूज कर देना है। उसके बाद घर घर में सहूलतें कौन कौन सी हैं, पीने का पानी घर के अंदर है या बाहर है, और पानी का ज़रिया क्या है, घर में रोशनी कहाँ से आ रही है, बिजली के ज़रिए आ रही है। उसके बाद खाना पकाने का ज़रिया क्या है, लकड़ी है या गैस है, जो भी है। बावर्ची खाना अलहदा है या नहीं है, गुसल खाना अलहदा है या मुश्तरका है, बैतुल खला, उसके बाद बैतुल खला की नौइयत कैसी है, स्लेब के साथ गढ़ा लगा हुआ है या आपका सेवरेज बना हुआ है। घर में कौन से ज़राए अबलाग इस्तेमाल होते हैं, टीवी है, टेलीफोन है, मोबाइल है, अखबार है, जो भी यहाँ पे आपने सेव कर देने हैं। और घर का कोई फ़र्द बैरून मुल्क रिहाइश पजीर है, अगर छः माह या ज़्यादा अरसे के लिए है तो आप कहेंगे हाँ, और अगर छः माह से कम है तो उसको नहीं कर देंगे, तो यहाँ पे इस डाटे को भी महफूज कर देंगे। उसके बाद आगे चलते हैं, जवाब दहिंदा से मुतालिक मालूमात। सबसे पहले है कि जवाब दहिंदा घराने का फ़र्द है, हाँ भाई वो घर का फ़र्द ही है। फिर वो जो भी आपने उसके घर वालों के नाम लिखे होंगे वो सारे आ जाएंगे। उनमें से कौन आपको मालूमात दे रहा है, जी हमें रफ़ीक दे रहा है। अब रफ़ीक के वालिद का नाम भी यहाँ पे लिख देना है, जो भी नाम हो। उसके बाद उनका मोबाइल नंबर अगर नहीं देना चाहता तो नहीं देना, और क्यों नहीं देना उसकी वजह भी बतानी है, इस्तेमाल नहीं है। उसके बाद डियर व्यूअर्स आपने यहाँ पे घराना मुकम्मल या अपलोड पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं ये घराना लिस्टिंग में अपलोड नहीं हुआ, तो हमने क्योंकि ये घराना मुकम्मल तो कर लिया था लेकिन वहाँ पे अपलोड अभी नहीं हुआ। तो वही बात जो मैंने आपको सबसे पहले कही कि जब तक लिस्टिंग में अपलोड नहीं हो जाते, आगे ग्रीन टिक का निशान नहीं आ जाता, आपका Enumeration करने का कोई भी फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आखिर में जाके आपको तंग करेगा। तो अब देखिए हमने इतना डाटा किया है लेकिन आखिर में जाके ये सबमिट नहीं हो रहा, तो इसका मतलब हमारा जो टाइम है ये सारा वेस्ट हो गया। दो घंटा आधा घंटा जो हमने यहाँ पे लगाया है वो बिल्कुल भी नहीं होगा। इसके अलावा डियर व्यूअर्स आपको एक बात और भी बता दूं कि Self enumeration में जो लोग अपनी Enumeration खुद करते हैं, अपनी खुद शुमारी घर में बैठ के कर लेते हैं, तो हम उनको कैसे ऐड करेंगे वो तरीक़ाकार भी हम आपको बता देते हैं। यहाँ से आप कोई भी इस घराने में जाते हैं और इस घराने के पास जाके कहते हैं कि हम आपकी मरदमशुमारी के लिए आए हैं, तो वो आपको बताते हैं कि हम अपनी मरदमशुमारी खुद से कर चुके हैं। तो आपने इसको सिलेक्ट करना है, यहाँ प्लस वाले निशान पे आना है और आखिर में देखना है क्या घराने ने मरदमशुमारी खुद किया है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यू टी एन कोड उनके पास होगा, वो यहाँ पे लिख के वो उन कोड उनसे लेकर यहाँ पे लिखेंगे और उस घर में मर्दों की तादाद कितनी है, ख़वातीन की तादाद कितनी है, ये सारा डाटा ख़ुद ब खुद यहाँ पे आ जाएगा और आपने इसकी तस्दीक करके इसको सेव कर देना है। तो इस तरह से ये Self enumeration भी आपने ऐसे करनी है। और इसके अलावा आखिरी जो एक दो दिन होंगे उसमें आप बेघर अफराद का किस तरह से रिकॉर्ड करेंगे, तो आप देख सकते हैं टॉप पे आपको नज़र आ रहा है बेघर अफराद का इंदराज, वो यहाँ से करेंगे। उसके लिए सबसे पहले आप यहाँ ऐड पे क्लिक करेंगे, घराने का इंदराज करेंगे। अब नाम सरबराह, यानी जो बेघर अफराद है उनका सरबराह का नाम क्या है उसका नाम यहाँ पे लिखेंगे, मोबाइल नंबर देंगे और इंदराज करें, यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। यहाँ पे फॉर एग्जांपल एक बंदा है, उसका नाम असलम है, जिसका घर नहीं है तो उसका नाम लिखेंगे, उसका मोबाइल नंबर नहीं देना तो वजह बताएं इस्तेमाल नहीं करता, और उसके बाद इसका इंदराज कर देंगे। तो इस तरह से ये बेघर अफराद का इंदराज भी हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आज की इस वीडियो से आपको पता चल गया होगा कि आपने Enumeration कैसे करनी है, Self enumeration को कैसे इंदराज करना है, बेघर अफराद का इंदराज कैसे करना है। तो जब तक आपके लिस्टिंग वाला काम मुकम्मल नहीं होगा आपका ये काम बिल्कुल भी नहीं होगा। तो बी केयरफुल, सबसे पहले अपनी लिस्टिंग को अच्छी तरह से कंप्लीट करना है, सारे टिक हो जाएं उसके बाद आपने Enumeration करनी है। इसके साथ ही अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।